हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज की इस वीडियो में मैं आपको दस ऐसे अमेजिंग फेक्ट्स बताऊंगी, जीने सुनकर आपके मुझसे बस एक ही आवाज निकले की, ओ माई गॉड, देट्स क्रेजी, दोस्तों क्या आप जानते हैं, गैरेंटी और वार स्पॉंसर बाई और पावरड बाई में क्या अंतर होता है, ट्रेन में सफर के दोरान अगर मोबाईल फॉन ट्रेन से नीचे गिर जाए तो क्या करना चाहिए, डोक्टर इंजेक्शन लगाने से पहले सिरिंज से हवा क्यों निकालते हैं, छीक रोकना खतरना क्यों होता है, आर्मी ओफिसर्स के बाल छोटे ही क्यों होते हैं, क्या गोल्ड मेडल असली गोल्ड के होते हैं, और भी कुछ अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग फैक्ट्स तो बनी रहे ये वीडियो के एंड तक, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत चलिये स्टार्ट करते हैं, गैरेंटी और वारेंटी में क्या अंतर होता हैं, दोस्तों गैरेंटी एक प्रोमिस होता है, जो सेलर उस चीज की best quality के बारे में करता है, और वारेंटी एक certain टाइम के अंदर उस चीज को repair करने के लिए होती है, जब कोई व्यक्ती, संग्ठन یा company किसी कारे करम जैसे टीवी शो या reality शो के कुछ भाग का खर चुठाती है तो वो उस शो के sponsor बन जाते हैं कोई भी व्यति या company बिना किसी फायदे के किसी चीज़ को sponsor नहीं करती है वो ऐसा अपनी company या अपनी company के किसी product के advertisement के लिए करती है powered by ये वो companies होती है जो कि अपने प्रोडेक्ट को उस TV शो या रियलिटी शो में प्रोडेक्ट को यूज करने के लिए दे देती है शो में उस वज़े को बताया जाता है जिस वज़े से आपको वो चीज खरीदनी चाहिए अगर मोबाइल चलती ट्रेन से बाहर गिर जाए तो क्या करें? प्रेन में सफर करने के दोरान अगर आपका मोबाइल अचानक से नीचे गिर जाए तो सबसे पहले आपको रेलवे ट्रेक के किनारे लगे हुए पोल पर लिखा हुआ नंबर या साइट ट्रेक का नंबर नोट कर लेना चाहिए फिर तुरंत किसी अन्य यातरी के फोन की मदद से आरपी एफ यानि के रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ओल इंडिया सिक्यूरिटी हेलप लाइन नंबर 182 पर सूच न दे देनी चाहिए इस दोरान आपको उन्हें ये बताना चाहिए कि आपका फोन किस पोल या ट्रेक नंबर के पास गिरा है ये जानकारी देने के बाद रेलवे पुलिस को आपका फोन खोजने में आसानी होगी और आपका फोन मिलने की संभावना कई गुना बढ़ जाएगी डोक्टर इंजेक्शन में से हवा क्यों निकाल देते हैं? आपने इंजेक्शन लगवाते समय देखा ही होगा कि डोक्टर हमेशा सिरिंज में दवा भर कर उसमें मौझूद हवा को निकाल देती है डोक्टर ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि सिरींज में मौजूद हवा मोत का कारण बन सकती है अगर ये हवा ना निकाली जाए तो दवा के साथ साथ हमारे सरीर में हवा का बुलबुला जा सकता है जिससे ब्लड सर्कूलेशन में दिक्कत आ सकती है अगर ये हवा हमारे दिल तक पहुँच जाए तो इससे मौत तक भी हो सकती है अगर पैटरोल को फ्रीज में रख दें तो क्या होगा दोस्तों आपने कभी सोचा है कि अगर हम पैटरोल को फ्रीज में रख दें तो क्या वो जम जाएगा तो इसका आंसर है no क्योंकि हर liquid का अपना अपना freezing और boiling point होता है इसलिए अगर हम पानी को freeze में रखते हैं तो 0 degree तक पहुँचने पर वो बरफ बन जाता है लेकिन petrol का freezing point minus 60 degree Celsius है और आज तक किसी ने इतना powerful fridge नहीं बनाया है जो petrol को जमा सके नामबर 6 आखिर तिबबत के उपर से क्यों नहीं उड़ते हैं हवाई जहाज समूंदर से काफी उचाई पर होने और विसाल काय परवत की स्रंखला से गिरे होने के कारण तिबबत को दुनिया की छट भी कहा जाता है तिबबत धर्ती की उन विसेश जगहों में से एक है जहाँ विमान से वा बहुत ही कम है जादा उचाई पर होने के कारण इसके उपर से विमान उड़ा पाना लगबग असंबव हैं विसेश अग्यों की माने तो तिबबत दुनिया का सबसे कम दबावाला छेतर है इस छेत से नजदीक होने के कारण यहां हवाएं तेजी से चलती है और एक विमान के लिए इतनी तेजगती की हवाओं का सामना कर पाना मोद को गले लगाने के समान है नमबर सेवन छीक को रोगना इतना खतरना क्यूं होता है छीक आना एक प्राक्रतिक करिया है छीक आना स्वस्त जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है start जब कोई बाहरी तट्व हमारे सरीर में परवेस कर रहा होता है तो हमें छीक आ जाती है और वो चीज बाहरी रह जा और हमारे नाक और गले की कोशिकाओं पर दबाव डाल कर उन्हें नुकसान पहुचा सकता है। ठीकने के साथ हमारे सरीर में मौझूद खतरनाग बैक्टीरिया बाहर निकल जाते हैं। अगर आप छींक रोपते हैं तो यह सरीर में ही बने रहते हैं। जो स्वास्थ के लिए आनिकारक होते हैं। नंबर एट आर्मी ओफिसर्स के बाल छोटे ही क्यों होते हैं। सैनिकों को सिर्फ पर कई तरह के गैजिट पहनने होते हैं। जैसे हेलमेट, टोर्च, गैमरा और छोटे बालों में इन्हें पहनना आसान होता है। गोली चलाते वक्त बाल मुह पर आन होता है। बाल जल्दी सूख जाते हैं और सैनिक जल्दी तयार हो जाते हैं। नंबर नाइन, या गोल्ड मेडल असली सोने के होते हैं। तुनिया भर में उलंपिक गोल्ड सबसे बड़ी खेल उपलब दी होती है लेकिन क्या आप जानते हैं ये गोल्ड मैडल गोल्ड के नहीं बल्कि सिलवर के बने होते हैं जिन पर सिर्फ गोल्ड की पॉलिस की होती है 1912 के स्कोर्ट हॉम गेंज में ही आखरी बार प्ट्योर गोल्ड के मैडल दिये गए नामबर 10 असली डायमंड को कैसे पहचानते हैं हीरे के कोनों के आर पार देखिए अगर इंदर धनुस की तरह अलग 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 रंग दिखाई दे तो हीरा असली है और अगर कोई रंग ना दिखे और केवल सफेदी दिखे तो समझ लीजिए आप नकली पत्थर थामे हुए हैं दूसरा तरीका यह है कि हीरो को पानी में डालिए अगर डूप जाये तो असली और तैरने लगे तो नकली थैंक्स पर वोचिंग